Hello everyone, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू गोभी की, आलू गोभी मटर की सब्ज़ी। मैंने गोभी को कट कर लिया है, आलू ले लिया है, उसको मैं बॉयल करूँगी। यहाँ मसाला है, लहसुन, जीरा, काली मिर्च, धनिया, अदरक और कट कर लिया है मैंने प्याज को। इन सारी चीज़ों के मैं ग्राइंड करूँगी। ये है मेरा चिली पाउडर, मैंने लाल मिर्च नहीं लिया है साबुत। और ये है मेरा मटर, मटर को ले ली हूँ मैं। और ये सब्ज़ी रेडी होने के बाद मैं गार्निशिंग के लिए मैंने लिया है हरा धनिया पत्ता। तो चलिए हम बनाते हैं सब्ज़ी को। मैं दो से तीन चम्मच ऑयल लूँगी, मेरा सरसों ऑयल है। अब मैं इसमें गोभी को डाल लेती हूँ। गोभी को अच्छे से फ्राई करेंगे। फाइव से टेन मिनट्स लगते हैं इसको अच्छे से फ्राई होने में। थोड़ा सा हल्का ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे। अभी मैं इसको डाल को चला लेती हूँ, ढक देती हूँ। फाइव से टेन मिनट्स में कि रेडी हो जाता है। तब फ्राई हो रहा है ये मेरा सब्ज़ी। मैं आलू, गोभी, मटर सबको अलग अलग करूँगी। आलू को मैंने बॉयल करके रखा हुआ है, गोभी भून रहा है। फिर गोभी भूनने के बाद मैं मटर को भूनूँगी। इसमें थोड़ा सा मैं नमक डाल लेती हूँ। भुनने वक्त ही डालूँगी इसमें गोभी में थोड़ा नमक, ताकि अंदर तक जाए इसका नमक। इसको चला के मैं ढक दूँगी। तब तक देखते हैं आगे। अभी नहीं पका हुआ है अच्छा, अभी और दो तीन मिनट पकाऊँगी मैं इसे। अब देख लेती हूँ एक बार, लगभग रेडी हो चुका है। इतना ही पकाना है हमें इसे, हल्का ब्राउन होने तक। अब मैं मटर को फ्राई करूँगी। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ज़्यादा नहीं, और ज़्यादा देर तक मटर को नहीं पकाएँगे, सौटे करना है बिल्कुल, नहीं तो मटर टूट जाएँगे। अभी सारी सब्जियाँ डाल के उसके साथ पकाना है, इसलिए मैं इसको ज़्यादा नहीं पकाऊँगी। इसे अच्छा लगता है, खड़ा रहता है तो टूट जाता है तो अच्छा नहीं दिखता है सब्ज़ी। इसको ढक देंगे।
चला लेती हूँ। हो चुका है मेरा मटर, पक चुका है। ये देखिए, टूटा भी नहीं है, बिल्कुल खड़ा खड़ा है। और कलर कितना मस्त है ग्रीन। ज़्यादा सटा करेंगे इसको तो इसका कलर डाउन हो जाता है, इसलिए कम करेंगे इसका। भून चुका है। अब चलिए चलते हैं मसाले को भूनते हैं। मैं फिर ऑयल डाली हूँ सरसों का, दो से तीन चम्मच। इसमें जीरा डाल दी हूँ मैं। यह है मेरा मसाला। ग्राइंड करके उसमें हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर सब मैंने डाल दिया है। और जीरे को लाल करूँगी। अब मैं इसमें डालती हूँ मसाला। इसको चला लेंगे अच्छे से। मसाला को खूब अच्छे से भुनेंगे। मैं पानी नहीं डालूँगी, थोड़ा हल्का पानी डालूँगी और अच्छे से पकाएँगे इसको। तब तक इसको पकाना है जब तक कि मसाले से तेल बाहर ना आ जाए। अगर हमारा मसाला अच्छे से पक जाता है तो दिखने लगता है मसाले से बाहर ऑयल आ जाता है, जो हमने तेल में छौंका है इसे।
मसाला जब पक जाता है ना तो तेल और मसाला दोनों अलग हो जाते हैं।
तो वैसा होने तक इसको हम पकाएँगे। अब मसाले में मैं नमक डाल देती हूँ। उतना ही डालना है नमक दोस्तों, क्योंकि मैंने उस गोभी में भी डाला है और इस मसाले में भी नमक डालती हूँ तो कम क्वांटिटी में डालेंगे। स्वाद अनुसार ध्यान रहे कि मैंने उसमें भी डाला है, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा। ये मैंने लिया है, क्या बोलते हैं, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो ये देखिए, मेरा मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है अब। देखिए कितना अच्छा खूबसूरत रेड कलर का हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। इसको चला लेती हूँ। अब पानी मैं इधर गरम कर रही हूँ दूसरे चूल्हे पर। मैं ठंडा पानी नहीं डालती हूँ, इसलिए गर्म पानी डालूँगी। बस आपकी चॉइस है, आप गर्म डाल सकते हैं, ठंडा डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, जैसा भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं तो बनाती हूँ तो गर्म पानी ज़्यादा यूज़ करती हूँ, इसलिए मैंने गर्म कर रखा है। थोड़ा थोड़ा करके करके डालेंगे इसमें पानी को, एक ही बार नहीं डालेंगे, ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। मिक्स करती हूँ। ये देखिए, अभी और जब पकेगा पूरे सब्ज़ी के साथ में तो इसका कलर और खूबसूरत हो जाएगा। देखिए अब जब उबल जाएगा तब हम इसमें डालेंगे आलू गोभी मटर। तो मैं अब गोभी को डाल रही हूँ, पूरा गोभी डाल लेंगे। मिक्स करने के बाद में मैं इसको मटर डालूँगी ऊपर से।
मटर डाल लेते हैं। फिर इसको मिक्स कर लेंगे। फिर लास्ट में मैं आलू डालूँगी। तो ये देखिए आलू डाल रही हूँ मैं इसमें। आलू को हमें फोड़ना है अपने हाथों से, मिक्स करना है, चाकू वगैरह से नहीं कटना है, पीस नहीं। इसको हाथों से फोड़ेंगे ना तो थोड़ा बड़ा छोटा पीस कटते हैं ऐसे हाथों से मिसने से तो अच्छा होता है वैसे। आप भी वैसे ही मिसिएगा तो अच्छा लगेगा। बाकी आपका है चॉइस, आप कैसे भी बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसको उबलने देती हूँ। अभी इसमें और थोड़ा मैं पानी ऐड करूँगी, इसे कम लग रहा है इसका, थोड़ा सा डाल देंगे। देखिए अब परफेक्ट है। इतना ही रसा रखना है हमें, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। और इसको ढक देते हैं। अभी दो से तीन मिनट और ये उबाइल होगा। ये देखिए तो पक चुका है पूरा। फिर भी और एक से दो मिनट में पकाऊंगी इसको। अभी और कलर आएगा इसको पकाने के बाद में। ऐसे हो चुका है, फिर भी इसको थोड़ा और पका लेते हैं। इसे दो मिनट पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना है इसे। ये देखिए अब हमारा सब्ज़ी रेडी हो चुका है। कितना अच्छा कलर आया है देखिए।